यह जब इसकी घोसना अचानक हुई तो अगले दिन सुबह रास्टपती जी का भी एक बयान देखने को मिला जिसमें उन्होंने वेलकम किया और एक ऐसी चीज है जिसके बारे में जो बातें कही जाती है कि आखिर हम क्यूं कर रहे हैं तो मुझको ऐसा लगा कि इमीडियेटली इसके विरूध में कुछ कहने का कोई अर्थ नहीं है अगर डिमोनिटाइशन हो रहा है ब्लैक मनी को बाहर करने के लिए और जो कुरॉप्सन है उस पर उसको खतम करने के लिए या जो फेक करेंसी है उसको समाप करने के लिए आधी आधी यह सारी बातें कही जा रही है तो अगर इन चीजों के लिए कोई स्टेप हो तो हम इमीडियेटली इसके बारे में कोई भी चीज की ऐसा नहीं संभव है कहने की कोई आवसकता नहीं लेकिन इतना तो तय था कि जो हमारे हाँ जितना note circulation में है cash transaction जो होता है तो उसमें जो कुछ भी black money है cash में और currency में तो उसका एक बहुत छोटा हिस्सा basically black money या तो बाहर है या फिर share में है या हीरा सोना में है या real estate में ऐसी चीजों में black money लेकिन अगर कोई ब्लैक मनी पर अटेक करने की बात करता है इसलिए हम लोगों ने तो सुरू से ही कहा कि अकेले इस से नहीं इसके साथ साथ बेनामी संपत्ती पर हिट करना होगा बाकि सब चीजों पर करना होगा और जो एस्चुरेंस दिया गया था 2014 में चुनाओ के पहले कि इतना ब्लैक मनी है और अगर हम लोगों की सरकार आ गई तो इतना ब्लैक मनी वापिस आएगा कि मुफत में और यूं ही हर आदमी को पंदरह से बीस लाक रुपे मिल जाएगी मैंने तो वह जो भासन था मोदी जी का उसका तो बाजापता ओडियो टेप हमने जगह जगह सुनाया अपने बिहार में 2014 में और बाहर भी पहले तो लोग समझ रहे थे कि तीन लाक की बात कोई कर रहा थे उसमें तो पंदरह से बीस लाक की बात करी तो इन चीजों को तो हम लोग कहते ही रहे लेकिन अगर सच मुझ ब्लैक मनी को बाहर लाने के लिए कोई कदम उठाया जाता है तो इमीडियेटली उस पर कुछ कहने की बात ने लेकिन अब तो हम लोग भी पूछ रहे हैं कि वह सपोच करी और उस समय दो लोगों को छोड़ देज किसी ने यह नहीं कहा कि यह बिल्कूल गलत भीना तैयारी के आप कह रहे हैं कॉंग्रस ने भी शुरू में यह नहीं कहीं से भी नहीं डॉक्सा बैठे हुए हैं इन्होंने भी राजसभा में जो भासन दिया तो ऐसा कुछ नहीं था लेकिन इसके बारे में अब तो यह पचास दिन छोड़ दीजिया असी दिन से भी जादा बीट गया तो इसे कितना ब्लैक मनी बाहर है